प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL RSP में ब्लास्ट फर्नेस पाँच के 21 मिलियन टन हॉट मेटल उत्पादन का जश्न ज़्यादा उत्पाद हासिल करने के दृढ़ संकल्प और उत्साह के साथ मना। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के इस्पात जनरल अस्पताल के ऑर्थोपेडिक सर्जनों द्वारा एक जटिल सर्जरी का सफलतापूर्वक कार्यान्वयन। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं श्री दाशरथी दास। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के ब्लास्ट फर्नेस पाँच कर्मी समूह ने 21 मिलियन टन हॉट मेटल उत्पादन का जश्न उत्कृष्टता के नए शिखर को तेजी से छूने के दृढ़ संकल्प और उत्साह के साथ मनाया गया। निदेशक प्रभारी RSP श्री अतनु भौमिक 26 मई 2022 को बीएफ पाँच में आयोजित समारोह में शामिल हुए। उनके साथ कार्यपालक निदेशक खान श्री ए के कुंडू, कार्यपालक निदेशक वर्क्स श्री एस आर सूर्यवंशी, महाप्रबंधक प्रभारी सामग्री प्रबंधन एवं विपणन श्री सी आर महापात्र, मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया, मुख्य महाप्रबंधक blast furnace Shri B R Babu और संयंत्र के अन्य वरिष्ठ अधिकारियों ने इस सफलता उत्सव में भाग लिया। इस अवसर पर बड़ी संख्या में ब्लास्ट फर्नेस एवं अन्य संबंधित विभागों के कर्मचारी उपस्थित थे। इस अवसर पर डीआईसी ने केक काटा। मील के पत्थर को पार करने के लिए बीएफ पाँच और अन्य संबंधित विभागों को बधाई देते हुए श्री भौमिक ने कहा, हमारे पास अच्छा प्रदर्शन जारी रखने और अधिक दक्षता के साथ महत्वपूर्ण मील के पत्थर तक पहुंचने की जबरदस्त क्षमता है। आइए RSP को देश का सबसे अच्छा इस्पात संयंत्र बनाने में मदद करने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ दें। श्री कुंडू ने महत्वपूर्ण मील के पत्थर को पार करने के लिए बीएफ पाँच कर्मी समूह को बधाई दी और सामूहिक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयास करने का आह्वान किया। श्री सूर्यवंशी ने अपने संबोधन में बीएफ पाँच की शानदार यात्रा की सराहना की और सामूहिक रूप से नए रिकॉर्ड बनाने का सिलसिला जारी रखने का आग्रह किया। श्री महापात्रा और श्री बेहुरिया ने भी अपने संबोधन में कर्मी समूह को बधाई दी और उनसे अपने सभी प्रयासों में लागत और गुणवत्ता के प्रति जागरूक रहने का आग्रह किया।
उल्लेखनीय है कि देश के सबसे बड़े ऑपरेटिंग ब्लास्ट फर्नेस में से एक बी एफ पाँच ने 19 मई 2022 को 21 मिलियन टन का आंकड़ा पार कर लिया था। फर्नेस ने मार्च 2018 में 10 मिलियन टन हॉट मेटल उत्पादन को पार कर लिया था। फरवरी 2020 में 15 मिलियन टन हॉट मेटल उत्पादन और जनवरी 2022 में 20 मिलियन टन को पार कर लिया था। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र RSP के इस्पात जनरल अस्पताल आईजीएच के ऑर्थोपेडिक सर्जनों ने सीएसआर पहल के तहत 15 साल के बच्चे कार्तिक पात्र की multifragmentary distal femur intra articular fracture surgery सफलतापूर्वक कार्यान्वित किया है। झारखंड सिंहभूमि गोवा के रहने वाले कार्तिक पात्र को बाइक से गिरने के बाद 6 मई 2022 को इस्पात जनरल अस्पताल आईजीएच के ऑर्थोपेडिक वार्ड में भर्ती कराया गया था। एक्सरे रिपोर्ट के अनुसार बच्चा बाएं multifragmentary distal femur intra articular fracture से पीड़ित था। विचार विमर्श के बाद CMO M and H S doctor L K Biswal, परामर्शदाता ऑर्थोपेडिक सर्जन डॉक्टर दौलत सराफ और परामर्शदाता orthopaedic surgeon doctor Somnath Baske ने 11 मई को जटिल सर्जरी की। उप सीएमओ डॉक्टर राजलक्ष्मी पंडा, अपर सीएमओ डॉक्टर संजुक्ता पाणिग्रही और एनेस्थीसियोलॉजी विभाग आईजीएच की टीम ने सदस्यों द्वारा एनेस्थीसिया दिया गया। सर्जरी के दौरान ऑपरेशन थिएटर एक की सिस्टर इंचार्ज अद्वंती मिंज और तकनीशियनों सीएसएसडी तकनीशियन एवं ड्रेसर्स द्वारा बड़ी सहायता प्रदान की गई। सर्जरी वार्ड की senior nursing sister incharge Shrimati Dulari Samad और पैरामेडिक की टीम में शामिल सर्जरी वार्ड के ड्रेसर और अस्पताल परिचारकों द्वारा सावधानीपूर्वक प्री ऑपरेटिव और पोस्ट ऑपरेटिव सहायता प्रदान की गई। सर्जरी में शारीरिक रूप से गंभीर समस्या होने की संभावना थी, इसलिए इस प्रकार की समस्या को रोकने के लिए सर्जनों द्वारा उच्च स्तर की देखभाल पर महत्वपूर्ण रूप से सोच विचार किया गया। घाव के पूरी तरह से ठीक होने पर टांके काटे गए। कार्तिक पात्र अब अपने बाएं घुटने की गति को वापस पाने के लिए फिजियोथेरेपी और सीपीएम का सहारा ले रहा है। वह आईजीएच के ऑर्थोपेडिक सर्जन की देखरेख में अच्छी तरह से ठीक हो रहा है। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के तहत SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र उड़ीसा के कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तित्वों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं श्री दाशरथी दास। श्री दाशरथी दास का जन्म 27 जुलाई 1936 को उड़ीसा के आयतपुर जिले में हुआ था। वे महान विद्वान और साहित्यिक आलोचक रहे। उनका लेखन साहसिक विश्लेषण और विशद प्रस्तुतियों से परिपूर्ण था। उनकी कुछ साहित्यिक कृतियां काव्य संवाद, आधुनिक काव्य जिन्स, चित्रकल्प, कविसूर्य काव्य विभा, विविध समालोचना, चिन्हा माटी अचिन्हा आकाश आदि शामिल हैं।
उन्हें 1976 में उनकी आलोचना काव्य संवाद के लिए उड़ीसा साहित्य अकादमी पुरस्कार और उनकी पुस्तक के लिए 2007 में सरला पुरस्कार और 2009 में आदिवासी जगन्नाथ दास पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्हें अपनी पुस्तक प्रसंग पुरुणा भावना नुआ के लिए वर्ष 2018 का प्रतिष्ठित साहित्यिक अकादमी पुरस्कार मिला था। आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। नमस्कार।